हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। दोस्तों आज मैं आपके लिए नौ ऐसी स्कूटीज लेकर आया हूं ना कि जिन्हें आप मार्केट में लेकर निकलोगे तो पता है लोग क्या करेंगे? अरे भाई मुड़ मुड़ कर देखेंगे और यही कहेंगे, वाह क्या तो स्कूटी भाई, स्कूटी हो तो ऐसी हो। जी हाँ, तो दोस्तों इन सब स्कूटीज का प्राइस एक लाख रुपए के नीचे और परफॉर्मेंस दमदार है भाई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की list with number nine, Suzuki Burgman 125। दोस्तों बाइक्स तो यार हमको मस्त मस्त कूल कूल डिजाइन्स वाले मिल जाते हैं, पर scooters में यार कुछ अच्छा खासा डिजाइन रहता ही नहीं है। लेकिन इस स्कूटी के साथ में ऐसा नहीं है। ये देखने में इतनी स्टाइलिश और प्रीमियम लगती है कि पूछो ही मत यार। अगर आप इसे रोड पर लेकर जाओगे ना तो आपको रोक रोक कर यही कहेंगे, भाई बहुत मस्त लुकिंग स्कूटी है, कहाँ से लिया है? ऐसा नहीं दोस्तों कि इस स्कूटी का सिर्फ लुक ही अच्छा है, इसमें फीचर्स भी आपको कमाल के दिए गए हैं। ये 124 सीसी BS6 engine के साथ में आती है विद 8.7 PS, जो आपको आराम से 50 किलोमीटर तक का माइलेज दे देगी। स्टोरेज स्पेस भी आपको भर भर के दिए गए हैं और फ्रंट में दो और एक डिग्गी। पहला वाला स्टोरेज स्पेस ओपन है जिसमें आप छोटे मोटे सामान रख सकते हो यार, और दूसरा वाला स्टोरेज बॉक्स आपके फोन के लिए दिया गया है जिसमें एक चार्जर भी अवेलेबल है ताकि आप अपने फोन को मस्त तरीके से चार्ज वार कर सको इसके अंदर रख के यार। और डिग्गी आपको दोस्तों 21.5 यानी कि साढ़े इक्कीस लीटर की दी गई है, जो कि काफी बड़ी है भाई और इजिली सामान को आप कैरी कर सकते हैं। इस स्कूटी में आपको विंडशील्ड भी दिया गया है जिससे आप इसे तेजी से हवा में भी चला सकते हैं और आपको कोई डिसबैलेंस भी फील नहीं होगा। ब्रेक्स भी इसमें काफी बढ़िया काम करते हैं और इसका हैंडल भी लाइट और स्मूथ है। आपको ऐसा फील ही नहीं होगा कि ये भारी स्कूटी है। स्कूटी तो बढ़िया है दोस्तों, बस यही प्रॉब्लम है कि इसके रियर में कम साइज का टायर दिया गया है और ये इंटरनल फ्यूल फिलिंग के साथ में आता है। एक्सटर्नल होता तो यार और अच्छा रहता। वैसे इस स्कूटी की एक्स शोरूम प्राइस है 90,000 टू 1 लाख, सही है ना? Number 8, Honda Dio. दोस्तों अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है ना और आप कूल डिजाइन और मस्त ग्राफिक्स वाली स्कूटी ढूंढ रहे हो ना, तो इस स्कूटी को आपको एक बार जरूर कंसिडर करना चाहिए। ये होंडा की डियो है जो कम प्राइस और अच्छे फीचर्स के साथ में आती है और इसमें आपको 110 सीसी BS6 engine दिया गया है, वो भी 7.7 PS के साथ में। अगर आप इसे सिटी में चलाएंगे ना तो ये आपको 45 किलोमीटर तक का माइलेज दे देगी और ये फैन कूल्ड इंजन सिस्टम के साथ में आती है। इसका मतलब इसमें लगे हुए फैन इंजन को गर्म नहीं होने देते हैं और आप ईजिली राइड कर पाते हैं। मुझे इसका डिजिटल क्लस्टर भी काफी अच्छा लगा, साथ में कंफर्टेबल सीटिंग पोजीशन होने की वजह से बैलेंस भी काफी अच्छा बनता है। स्कूटी तो सही है दोस्तों, पर यही है इसमें आपको सिर्फ ड्रम ब्रेक्स दिए गए हैं जो ना इंप्रूव हो सकते थे यार। साथ में ये मेनली फाइबर और प्लास्टिक से बनी हुई है, ये बात भी मुझे सही बताऊं अच्छी नहीं लगी यार, थोड़ा और स्ट्रॉन्ग कर सकते थे। बस दिक्कत यही है कि जितना स्ट्रॉन्ग करते जाएंगे प्राइस बढ़ता जाएगा। फिलहाल इस स्कूटी की एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो वो है 69,000 से 75,000 के बीच में, सही है ना? Number 7, TVS Ntorq. दोस्तों ये एक फ्यूचरिस्टिक स्कूटी है और फ्यूचरिस्टिक फीचर के साथ में आती है।
आपको इसमें बहुत कमाल के डिजिटल क्लस्टर्स दिए गए हैं जो स्पोर्ट्स मोड, स्ट्रीट मोड और भी बहुत सारे मोड्स के साथ में आता है। आप चाहे तो इससे अपने फोन को कनेक्ट भी कर सकते हो और कॉल और मैसेजेस के बारे में भी जान सकते हो। बात करें इंजन की तो आपको 125 सीसी एयर कूल्ड इंजन दिया गया है विद 9.38 पीएस, जो आपको 45 किलोमीटर तक का माइलेज दे देगा। इसके फ्रंट और बैक में जो लाइट्स दिए गए हैं ना, क्या बोलूं यार, क्या कूल लगते हैं वो, एकदम मजा आ जाता है यार। इसकी डिग्गी भी बहुत बड़ी है, लगभग 22 लीटर की है, जिसमें आपको एक फोन चार्जर और एलईडी लाइट भी दिया गया है। इसका एग्जॉस्ट ऐसा साउंड प्रोड्यूस करता है ना कि लगता है कि वाह, आप स्पोर्ट्स बाइक चला रहे हो यार। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक दिया गया है, जो कि अच्छी बात है। बस यही है कि यार ये स्कूटी भी ना मेनली फाइबर और प्लास्टिक की बनी है। ये स्कूटी आपको 86,000 से 93,000 के एक्स शोरूम प्राइस पर मिल जाएगी। Number 6, Ola S1। दोस्तों अब बात कर लेते हैं एक इलेक्ट्रिक स्कूटी की, और Ola S1 से बढ़िया इलेक्ट्रिक स्कूटी भला कौन हो सकती है यार, कितना चल रही है ना ये आजकल। मुझे पता है, मुझे पता है आप सोच रहे होंगे कि यार ये ओला का फ्रंट सस्पेंशन तो बहुत ही बेकार है, क्या बात कर रहे हो यार। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये पुरानी बात है, ओला ने अपने सस्पेंशन को पूरी तरह से चेंज कर दिया है, जिससे ये स्कूटी बहुत ड्यूरेबल बन गई है। इसमें आपको मिड ड्राइव इंजन दिया गया है जो बहुत कमाल का परफॉर्मेंस देता है। अगर आप इसे एक बार चार्ज करेंगे ना तो ये आपको 110 किलोमीटर का माइलेज दे देगी। सोचो, पेट्रोल वाले scooters में इतना माइलेज नहीं मिलता है यार। बस यही है कि इसे चार्ज करने में थोड़ा टाइम लगता है यार। वैसे आप चाहें तो इसे घर पर भी चार्ज करने के लिए रात में रख सकते हैं। और इस स्कूटी के फ्रंट और रियर दोनों में ही डिस्क ब्रेक्स दिए गए हैं, जिससे एकदम फटाक से बाइक रुक जाती है, जहां लगाओगे वहीं रुक जाएगी। अगर दोस्तों आप स्कूटी में सामान लेकर जाते रहते हैं तब तो Ola S1 आपको पक्का पसंद आएगी, क्योंकि इसमें आपको 30 लीटर तक की डिग्गी दी गई है। यस, जिससे आप आराम से अपने सामान को इसमें रख पाएंगे। पता है दोस्तों, इसका डिजिटल क्लस्टर एक स्मार्टफोन की तरह में काम करता है यार, जिसे आप टच करके कंट्रोल कर सकते हो और कस्टमाइज भी कर सकते हो। आप स्कूटी चलाते चलाते बोर ना हो जाओ, इसीलिए इस स्कूटी में ब्लूटूथ स्पीकर भी दिए गए हैं भाई। कितनी कमाल की बात है ना, मस्त गाने वाने सुनते हुए चले जाओ। पर यार इसकी कुछ चीज़ें ना कमाल की नहीं है, जैसे कि इसका फिट एंड फिनिश। किसी किसी स्कूटी में आपको फुटरेस्ट लूज मिल जाएगा, तो किसी स्कूटी में आपको मडगार्ड लूज मिल जाएगा, जो कि यार मुझे अच्छी बात नहीं लगती। ये क्या बात हुई यार, इतना पैसा खर्चा करके कोई स्कूटी लेगा तो कहीं मडगार्ड ढीला, कहीं ये कहीं वो, मज़ा नहीं आएगा ना। इसके पार्ट्स भी बहुत महंगे आते हैं, जिसे कंपनी को कम करना चाहिए भाई, नहीं तो फिर क्या ही है यार, दोबारा कौन बनवाने आएगा। ये स्कूटी आपको 98,000 से 1,05,000 के एक्स शोरूम प्राइस में मिल जाएगी। Number 5, Yamaha Ray ZR। दोस्तों मेरे हिसाब से ना यामाहा की one of the best scooty यही वाली है, क्योंकि इसका परफॉर्मेंस तो यार दमदार है, साथ में माइलेज बहुत शानदार है यार। ये scooty 125 सीसी एयर कूल्ड इंजन के साथ में आती है विद 8.2 पीएस, जो आपको 65 किलोमीटर तक का माइलेज दे देगी। कमाल है कि नहीं कमाल है?
अब बार बार पेट्रोल की चिंता करना ही नहीं है भाई, इसे बस रोड पे चलाइए और चलते जाइए स्टाइल मारते हुए, और क्या, क्योंकि इसका लुक भी ना बड़ा कमाल का है और फ्रंट एलईडी लाइट क्या मस्त लगता है यार, मजा आ जाता है। दोस्तों ये स्कूटी बहुत हल्की भी है और आपको इसको हैंडल करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप इसे ईजिली चला पाएंगे। और ये side stand cut off system के साथ में आती है, जिससे ये स्कूटी स्टैंड होने पर चलती नहीं है और आपका एक्स्ट्रा पेट्रोल बच जाता है। वो अलग बात है कि आपको इंटरनल फ्यूल टैंक दिया गया है, एक्सटर्नल रहता तो यार ज़्यादा अच्छा रहता ना, बैठे बैठे पेट्रोल भरा लो। वैसे इसका एक्स शोरूम प्राइस है 78 से 85,000 तक। Number 4 Suzuki Access 125। दोस्तों कंपनी का तो ये कहना है कि ये गाड़ी कम पेट्रोल पीती है और ये बात सही भी है, क्योंकि इसमें 125 सीसी का BS6 engine दिया गया है, जो कि 8.7 PS के साथ आपको 55 किलोमीटर तक का माइलेज दे देगा यार। और इस scooter की सीट भी बहुत लंबी है, जिससे आप इस पे आराम से तीन लोगों को बैठा के एकदम थ्री इडियट्स वाला सीन परफॉर्म कर सकते हो, यहाँ वहाँ मस्ती कर सकते हो। खैर बात करें इसके डिजाइन की तो ये मोस्ट पार्ट में क्रोमियम फिनिश के साथ में आती है, जिससे ये स्कूटी बहुत प्रीमियम लगने लगती है। इस स्कूटी के ज्यादातर फीचर्स बढ़िया ही हैं, जैसे कि कॉम्बी डिस्क ब्रेक दिया गया है, फ्रंट में एक फोन चार्जर दिया गया है। बस यही है कि इसका सस्पेंशन आ, ये थोड़ा अच्छा नहीं है। अगर आप इसे टफ रास्ते पर चलाओगे ना तो ये गाड़ी थोड़ा झटके जरूर मारने लगती है, बस यही दिक्कत है। इस स्कूटी का एक्स शोरूम प्राइस है 76,000 से 83,000। वैसे बता दोस्तों फॉरेन कंट्रीज में इस स्कूटी को एक्सेस नहीं एड्रेस कहते हैं। इंटरेस्टिंग था ना। चलिए नेक्स्ट है number 3 Hero Maestro Edge. दोस्तों इस शार्प लुकिंग स्कूटी में आपको कमाल के फीचर्स दिए गए हैं। ये ऐसे डिजिटल कंसोल के साथ में आती है कि जिससे अगर आप फोन से कनेक्ट कर लेंगे ना तो ये स्कूटी पूरी तरह से कंट्रोल हो जाएगी। अगर किसी ने अपने बच्चे को बोला है कि यार इस स्कूटी को एक किलोमीटर से दूर मत ले जाना, और अगर वो एक किलोमीटर से दूर ले जाता है तो तुरंत आपके फोन में अलर्ट आ जाएगा कि जरा देखो कोई आपकी स्कूटी लेकर भाग रहा है। खैर ये स्कूटी डिफरेंट कलर्स के वेरिएंट के साथ में आती है, जो देखने में काफी कूल लगता है। इसमें आपको 125 सीसी का इंजन दिया गया है विद 9.1 PS, जो कि आपको आराम से 50 किलोमीटर तक का माइलेज दे देगा। फ्रंट में दोस्तों आपको एलईडी लाइट दिया गया है, जो कि आयरन मैन के चेस्ट की तरह लगता है और आपको उसे देखकर आयरन मैन वाली फीलिंग आएगी कि वाह क्या चीज है। यही है दोस्तों, इस गाड़ी के सस्पेंशन भी उतना अच्छा नहीं है, आपको टफ रास्तों पर झटके दे सकती है। साथ ही साथ आईबीएस ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है। कॉम्बी होता तो यार ज्यादा अच्छा रहता ना। ये स्कूटी आपको 75,000 से 85,000 तक के एक्स शोरूम प्राइस पर मिल जाती है। Number 2 TVS Jupiter 125। दोस्तों टीवीएस की ना मोस्ट फेमस स्कूटी यही है, क्योंकि ये अपने प्राइस को जस्टिफाई करती है और भर भर के फीचर्स के साथ में आती है। आपको इसमें फ्रंट में ही फ्यूल टैंक दिया गया है, जिससे पेट्रोल भरवाते समय आपको उतरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आराम से बैठे रहो, पेट्रोल भरवाते रहो और क्या। फ्यूल टैंक आगे है, इसीलिए डिक्की का साइज भी बहुत बड़ा दिया गया है, 33 लीटर का है भाई। और क्या, आपके सारे सामान इसमें इजीली स्टोर हो जाएंगे। ये scooty 124 सीसी एयर कूल्ड इंजन के साथ में आता है, जो आराम से आपको 45 किलोमीटर तक का माइलेज दे देगा। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आपको एनालॉग और डिजिटल दोनों का इंटरफेस मिल जाता है, जो देखने में बड़ा कूल लगता है यार। इसमें डिस्क ब्रेक भी दिया गया है और कॉम्बी सिस्टम के साथ आता है, मतलब एक ब्रेक दबाने पर दोनों लगते हैं। एक फोन चार्जर भी आपको अकेला आता है, पर पर पता नहीं माइलेज कम क्यों दिया गया है यार इसमें। महंगाई का जमाना है भाई, माइलेज ज्यादा होता तो अच्छा होता ना, है ना। वैसे इस स्कूटी का एक्स शोरूम प्राइस है eighty to ninety thousand rupees. Number one, Honda Activa six G. ये है दमदार वाली चीज। दोस्तों आपको तो पता ही होगा ना कि इंडिया की मोस्ट सेलिंग स्कूटी यही है। ये ड्यूरेबल तो है ही, साथ ही साथ लॉन्ग लास्टिंग चलती है। आपको परफॉर्मेंस में कोई इशू देखने को इसमें नहीं मिलने वाला है। आपको इसमें फ्रेम गार्ड भी दिए गए हैं, जिससे इस स्कूटी पर स्क्रैचेस नहीं लगते हैं और एक्सीडेंट्स में भी ये बच जाती है। दोस्तों इसमें आपको एडजस्टेबल सस्पेंशन दिया गया है, जिससे ये गाड़ी एकदम स्मूथ चलती है और मजा आ जाता है यार, सीरियसली। ये लंबी भी है और इसमें 110 सीसी फ्यूल इंजेक्टेड इंजन होने की वजह से आपको 50 किलोमीटर तक का माइलेज दे देगी। गाड़ी तो बढ़िया है, आखिर मोस्ट सेलिंग बाइक जो है। बस अगर ड्रम ब्रेक की जगह डिस्क ब्रेक दिया रहता बढ़िया रहता ना। सही बोल रहा हूँ कि नहीं बोल रहा हूँ, कमेंट में बताना। साथ ही साथ माइलेज थोड़ा कम ज्यादा हो सकता था यार। खैर इसकी एक्स शोरूम प्राइस है seventy to eighty thousand rupees. तो दोस्तों इसी के साथ ही scooters की ये लिस्ट यहाँ पे खत्म होती है। आपके हिसाब से सबसे बढ़िया स्कूटी कौन सी है कमेंट करके बताइए, आपके पास कौन सी है वो भी बताइए। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, बाय बाय, टेक केयर।